Hi guys, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मेरे पास एक एंड्रॉयड अकाई कंपनी का एलईडी टीवी आया है, जिसके अंदर स्टक ऑन लोगो प्रॉब्लम है। यानी इसके अंदर जब पावर देता हूँ उसके बाद इसके अंदर लोगो आते हैं और लोगो आने के बाद वो अटक जाता है और आगे नहीं बढ़ रहा है, ऐसा लूप वाइज होते ही जा रहा है। तो मैं आपको इस प्रॉब्लम को एक बार चला कर दिखाता हूँ। इस टीवी के अंदर मैं पावर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि आखिर इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। देखने के बाद आपको पता चल जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हमें इसके अंदर पावर देना होगा। देखिए, हमने इसके अंदर पावर दे दिया हूँ और पावर देने के बाद मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। तो स्टैंड बाय से रिलीज करने के लिए मैं इस रिमोट को इस्तेमाल कर रहा हूँ। देखिए, मैंने इस स्विच को प्रेस करा, ये देखिए स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और हमारा ये लोगो भी आ चुका है। लेकिन दोस्तों, इसके अंदर प्रॉब्लम यही है कि लोगो आने के बाद ये आगे नहीं बढ़ रहा है। कुछ सेकेंड बाद ये अपने आप फिर से स्टैंड बाय मोड में चला जा रहा है। तो इसको चालू करने के लिए जब फिर इसका रिमोट को प्रेस करता हूँ और फिर भी सेम प्रॉब्लम दिखा रहा है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास दो तीन रास्ता है, लेकिन मैं आज आपको एक ही रास्ते के जरिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना दिखाऊंगा। मैं आपको पहले ही बता देना चाहूँगा, ये एक स्मार्ट टीवी है और इसके अंदर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करा हुआ है। तो ये दोस्तों सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम के वजह से इस तरीके का प्रॉब्लम आते हैं जब टीवी बहुत दिन तक चलता है। इसके अंदर जो E M M C I C होता है उसके अंदर डेटा बहुत ही ज़्यादा लोड हो जाती है, जिसके बाद ये काम करना बंद कर देता है। यानी कि जब प्रोसेसर भी काम करना बंद कर देता है उस समय हमें इस तरीके का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। ये आप कह सकते हो कि हैंग प्रॉब्लम भी कह सकते हो। यहाँ पे देखिए, ये हमारा जो टीवी है अब फिर से स्टैंड बाय मोड में चला गया है और इसको स्टैंड बाय से रिलीज करके आपको दिखाता हूँ, फिर सेम प्रॉब्लम दोबारा आपको देखने को मिलेंगे। ये रहा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमको सबसे पहले जो इजी वे प्रोसेस है वो हम फॉलो करेंगे। इसको हम रिकवरी मोड में लेके चलेंगे। रिकवरी मोड पे लेके जाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसके अंदर जो पावर बटन है और वॉल्यूम अप डाउन बटन है उसको प्रेस करके रखना होगा। उसके बाद इसके अंदर पावर देना होगा। तो मैं सबसे पहले इसके अंदर से पावर को कट कर देता हूँ। दोस्तों, मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया कि ये टीवी का जो स्टक ऑन लोगो प्रॉब्लम है इसको दूर करने के लिए आपके पास तीन रास्ता है। उसमें से एक रास्ते के ज़रिए मैं इस टीवी को ठीक करूँगा। तो सबसे पहला जो रास्ता है इसको रीसेट करना पड़ेगा। दूसरा रास्ता इसको यूएसबी के ज़रिए इसका सॉफ्टवेयर या फर्मवेयर को अपडेट करना पड़ेगा। तीसरा इसका ई एम एम सी जो आईसी होता है उसको रिफ्लैश करना पड़ेगा। तो हमारे पास जो पहला रास्ता है इसको जो बटन्स है की बटन्स इसको प्रेस करके इसको रीसेट करना। तो इसके अंदर जो पहले से की बटन्स लगा हुआ था इसमें से ये नहीं हो रहा था, इसीलिए मैंने इस टीवी मदरबोर्ड को रीसेट करने के लिए मैंने एक अलग से ये की मैंने तैयार किया हूँ, इसका कनेक्शन मैंने करा हूँ। तो चलिए अब इसका रिकवरी मोड पे जाके देखते हैं कि ये हमारा जो मदरबोर्ड है ये रिकवरी मोड पे जाता है या नहीं। और उसके बाद रिकवरी मोड पे जाके हमें क्या करना पड़ेगा, आपको इस वीडियो के अंदर टोटल जानकारी दूंगा। तो मैं इस टीवी को इस तरीके से मैं रख देता हूं ताकि आपको सारे जानकारी बहुत ही अच्छे से देखने को मिले, नहीं तो मैं इस टीवी को इस तरीके से रखता हूं। तो इस टीवी को रीसेट करने के लिए हमारे जो ये बनाया हुआ की पैनल है, इसका जो वॉल्यूम प्लस और वॉल्यूम माइनस है, ये दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना होगा। चलिए मैं इसको एक साथ दोनों प्रेस करता हूँ और उसके बाद इसके अंदर पावर देता हूँ। चलिए जैसे ही हम पावर देंगे ये रिकवरी मोड पे चला जाएगा। चलिए देखते हैं कि ये रिकवरी मोड पे, देखिए ये एंटरिंग रिकवरी सिस्टम जैसे ही गया, मैंने इसको बटन को प्रेस कर दिया, मतलब छोड़ दिया हूँ। और उसके बाद आप इरेजिंग ये हो रहा है, देखिए ये क्या होगा कि हमारा जो सिस्टम है ये इरेज हो, हो जाएगा और हमारा जो सिस्टम है वो नया तरीके से चालू हो जाएगा। चलिए अब मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। मैंने पावर बटन को प्रेस करा और अब देखता हूँ कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है या नहीं, क्योंकि इसके अंदर यही प्रॉब्लम था, लोगो आने के बाद अटक जा रहा था या आगे नहीं बढ़ा था। लेकिन अब देखिए ये हमारा टीवी जो है ठीक हो चुका है, स्मार्ट टीवी लिख के आ गया है, जो कि ये अब तक नहीं आ रहा था। तो इसी प्रॉब्लम को आप तीन तरीके से सॉल्व कर सकते हो। पहला तरीका मैं आप लोगों को दिखा दिया और दूसरा तरीका है आपको यूएसबी के ज़रिए इसके अंदर सॉफ्टवेयर को फ्लैश करना पड़ेगा। तीसरा रास्ता है जो इस मदरबोर्ड के अंदर जो E M M M C I C होता है उसको आपको रिफ्लैश करना पड़ेगा। इसके लिए आपके पास प्रोग्रामर होना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि R T eight zero nine H programmer होता है, जो कि अभी के टाइम में उसका प्राइस है लगभग तेईस हज़ार के आसपास। तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ कि इस टीवी के अंदर मदरबोर्ड कौन सा लगा हुआ है, ताकि आपको भी पता चल जाएगा कि अगर आपके पास कोई ऐसा टीवी आए जिसके अंदर सेम मदरबोर्ड लगा हुआ है तो उसके अंदर आपको रीसेट किस तरीके से करना है और रिकवरी मोड के अंदर किस तरीके से एंटर करना है। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया कि ये जो बटन मैंने अभी अभी यहाँ पे क्रिएट करा हूँ, क्योंकि इसके अंदर जो पहले से बटन था वो काम नहीं कर रहा था, इसीलिए चलिए ये प्रोसेस स्मार्ट टीवी शुरू होने के लिए हमारे पास लगभग पाँच से छः मिनट लगेंगे। तो मैं इसको इसी तरीके से रखता हूँ और इस समय आपको पावर कट नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका जो टीवी है वो डेड हो सकता है। इसलिए पावर कट का प्रॉब्लम इस समय अगर हो जाएंगे तो, तो बहुत ही सावधानी के साथ आपको ये काम सारा करना पड़ेगा। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अभी जो इसका जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर के अंदर कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा होगा, यानी कि अभी ये बूटिंग प्रोसेस में है, ये पूरा कंप्लीट बूटिंग होगा, उसके बाद आपको इंटरफेस देखने को मिलेंगे। चलिए मैं इसको इसी तरीके से रखता हूँ।
ये देखिए दोस्तों, हमारा टीवी चालू हो चुका है और ये अभी एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जितने भी एप्लीकेशंस लगा हुआ है ये सारे के सारे अभी रेडी हो रहा है। तो अब हमें यहाँ पे देखिए सारे एप्लीकेशन रेडी हो रहा है और जैसे ये सारे कंप्लीट हो जाएंगे आप जो टीवी को यूज़ कर पाओगे। चलिए मैं आपको रिमोट को भी काम करके आपको दिखा देता हूँ कि ये रिमोट काम कर रहा है या नहीं। देखिए ये रिमोट भी काम कर रहा है, ये कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ। देखिए दोस्तों, हमारा टीवी जो है ये कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपना टीवी का जो स्टक ऑन लोगो है वो रिपेयर कर सकते हो और ये आपके घर पे नहीं होगा जब तक आपको ये कनेक्शन है, जो पैनल का कनेक्शन जब तक नहीं करोगे तब तक आपका जो टीवी रिकवरी मोड पे नहीं जाएगा। ये बात आप ध्यान पे रखिएगा। अगर आप जानना चाहते हो कि ये मैंने पैनल का कनेक्शन किस तरीके से करा हूँ, जो स्विच पैनल का कनेक्शन है किस तरीके से करा हूँ, तो नीचे कमेंट करके बताइए। और मैंने इसके बारे में एक डिटेल इंफॉर्मेशन देके रखा हूँ अपने वेबसाइट पर www.deepelectronicslab.com पर। आप वहाँ पे जाके सारे जानकारी ले सकते हो कि किस तरीके से हमको ये कनेक्शन जो है करना है। उसके बाद हमको किसी भी एंड्रॉयड मदरबोर्ड का जो रिकवरी मोड में है वो रिकवरी मोड पे एंटर किया जाता है। और बहुत ही जल्द मैं एक वीडियो बनाऊंगा जहां पे मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा कि एंड्रॉयड टीवी का रिकवरी मोड क्या होता है और रिकवरी मोड के अंदर जाके हम लोग क्या क्या कर सकते हैं हमारे इस टीवी के साथ। चलिए मैं इस टीवी को असेंबल कर देता हूं, उसके बाद मैं आपको इसके अंदर पिक्चर चला के दिखाता हूं। और उससे पहले मैंने आप लोगों को ये बताया था कि इसके अंदर जो मदरबोर्ड लगा हुआ है ये कितने नंबर का मदरबोर्ड लगा हुआ है ये भी आपको दिखाना चाहूँगा। गौर से देखिए, इस टीवी के अंदर जो मदरबोर्ड लगा हुआ है इसका नंबर है C V three five eight H B forty two. ये हमारा मदरबोर्ड लगा हुआ है। इसके अंदर मैंने ये पैनल का कनेक्शन करा, उसके बाद जो वॉल्यूम प्लस वॉल्यूम माइनस का बटन है उसको प्रेस करके रखा और ये हमारा टीवी ठीक हो चुका है। तो मैं अभी इसको असेंबल करके कस्टमर को डिलीवर कर दूंगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होंगे। दोस्तों हमने टीवी को असेंबल कर चुका हूं, आप यहां पर देख सकते हो मॉडल नंबर वगैरह। एक बार मॉडल नंबर भी दिखा देता हूं। मॉडल नंबर है A K T three two S D three two eight W, इसका मॉडल नंबर है। और हमारा कंप्लीट हो चुका है, इसका रीसेट का भी हमने प्रोसेस कंप्लीट कर दिया हूँ। अब इसको आपको टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। चलिए मैं स्विच को ऑन करता हूँ और यहाँ पे देखिए रेड इंडिकेटर चल रहा है। अब मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। यहाँ पे देखिए रेड इंडिकेटर, और अब मैं इस रिमोट के जरिए स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। स्टैंड बाय से रिलीज करा और देखते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। जो स्टक हो जा रहा था, यहाँ पे आके आगे नहीं बढ़ रहा था, तो वही हम चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, कुछ सेकंड्स के अंदर ही ये हमारा स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और जो हमारा स्टक ऑन लोगो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है।
तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। यहाँ पे देखिए सारे कुछ बिल्कुल सही है। तो अब हम जो है इसके अंदर पिक्चर चला के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए
ये सारे जो बिट्स है फिट हो जाएगा। मेरे पास और भी बहुत सारे बिट्स आपको दिखा देता हूँ कि मैं ऑलरेडी जो बिट इस्तेमाल कर चुका हूँ।
मैंने अपने एंड्रॉयड टीवी बॉक्स को कनेक्शन करके रखा हूँ इसके साथ।
आप यहाँ।
अभी देख सकते हो मैं लगभग इस टीवी को दो घंटा से ज़्यादा मैं टेस्ट कर चुका हूँ। बहुत ही बिल्कुल सही तरीके से चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम हमें नहीं देखने को मिल रहा है। तो मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने सारे ग्रुप्स के अंदर शेयर कीजिए। और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर सवाल या सुझाव है या आपके मन में ऐसा कोई टॉपिक है जो वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके बताइए, मैं उसके ऊपर जल्द वीडियो बनाऊंगा और इस चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो इसी प्रकार के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विश you all the best.